Hello and welcome to Sleepy Classes. आज की फ्यू मिनट सीरीज में हम डिस्कस करेंगे Modern Indian History का एक बहुत ही important concept, the concept of Dyarchy in governance. तो यहाँ पर हम बेसिकली डिस्कस करेंगे Dyarchy क्या है, किस तरीके से ब्रिटिश इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में Dyarchy का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ, इसका जो बैकग्राउंड है वो किस तरीके से ये काम कर रहा था, यानी कि इट्स वर्किंग, एंड इसका एक क्रिटिकल एनालिसिस। आप देखेंगे कि Dyarchy इन गवर्नेंस ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न केवल Modern Indian History में बल्कि पॉलिटी में भी आप ये कॉन्सेप्ट देखते हैं। अगर हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखें तो आप देखेंगे यूपीएससी ने कई बार CAPF, CDS and civil services exam जो है उसके अंदर Dyarchy रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं। इनफैक्ट लास्ट 10 इयर्स में ही आपको ऐसे 3 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। वीडियो के एंड में इन क्वेश्चंस को ऐड कर दिया गया है, एक बार आप वीडियो पूरा देख लेते हैं, Dyarchy का कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, है ना। Once you have understood the concept of Dyarchy, आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आंसर बताइएगा। करेक्ट आंसर जो है वो वीडियो के एंड में हम पिन अप कर देंगे। अगर लेक्चर में आपको कोई भी डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे शुरुआत करते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है do not forget to hit the like button, share the video and do let us know in the comment section आपको वीडियो कैसा लगा। सो, अगर हम सबसे पहले देखेंगे किस तरीके से Dyarchy का जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटिश इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में इवॉल्व हुआ, इसका बैकग्राउंड, तो आप यहाँ पे क्या देखेंगे, आप यहाँ पे देखेंगे कि अगर हम चार्टर एक्ट ऑफ 1853 के पहले की सिचुएशन को देखें तो गवर्नेंस स्ट्रक्चर किस तरीके से था। आपको यहाँ पे गवर्नर जनरल मिलेंगे और उनकी एक काउंसिल मिलेगी, 4 मेंबर काउंसिल। यही लेजिस्लेचर का काम करते थे, यानी कि लॉज बनाते थे, और यही एग्जीक्यूटिव का यानी उन लॉज के इंप्लीमेंटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। यानी लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव कुछ सेपरेट नहीं थी। For the first time charter act of 1853 ने सेंट्रल लेवल पे एक सेपरेट लेजिस्लेचर की बात की। कहा गया कि गवर्नर जनरल की ये जो काउंसिल है इसे एक्सपांड किया जाए, इसमें 6 एडिशनल मेंबर्स को इंक्लूड किया जाए, और अब ये जो एक्सपांडेड काउंसिल है it will act as the legislature. यानी कि for the first time legislation was regarded as a separate function of the government in the Charter Act of 1853. तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि अब गवर्नर जनरल है और उनकी 4 मेंबर काउंसिल है, वो एग्जीक्यूटिव का काम कर रहे हैं। गवर्नर जनरल, उनकी 4 मेंबर काउंसिल और ये जो 6 एडिशनल मेंबर है ये आपके लेजिस्लेचर का काम करेंगे, ठीक है। और आप देखेंगे कि ये जो सिंगल लेजिस्लेचर है ये आपके एंटायर ब्रिटिश इंडियन टेरिटरीज के लिए लॉज बना रही थी।
ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके आगे चल के आप यहाँ पे क्या देखेंगे, आप देखेंगे हो जाता है 1857 का रिवोल्ट। और 1857 की रिवोल्ट के बाद में हम देखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी से कंट्रोल जो है ब्रिटिश इंडियन टेरिटरीज का वो चले जाता है सीधा ब्रिटिश क्राउन के पास, और इंडिया जो है वो ऑफिशियली ब्रिटिश कॉलोनी बन जाता है और इंडियंस ब्रिटिश सब्जेक्ट। अब आप यहाँ पे क्या देखेंगे कि इसके बाद में क्वीन विक्टोरिया का प्रोक्लेमेशन आता है, जिसको आप, अ, नवंबर प्रोक्लेमेशन के नाम से भी जानते हैं। और क्वींस प्रोक्लेमेशन में उन्होंने कहा था कि हम चाहते हैं कि इंडियंस जो हैं उन्हें भी ग्रेजुअली इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में एक शेयर मिले, राइट। इसी की डायरेक्शन में इंडियन काउंसिल ऑफ एक्ट 1861 जब आया तो यहाँ पर क्या किया गया कि सेंटर के अंदर आप देखेंगे गवर्नर जनरल जो हैं वो अब वाइसरॉय हो चुके थे, तो वाइसरॉय हैं, उनकी 4 मेंबर जो एग्जीक्यूटिव है वो तो है ही है, और हमने देखा था कि 6 मेंबर्स को यहाँ पे ऐड किया गया था एज पार्ट ऑफ लेजिस्लेचर। तो इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 में कहा गया कि अब आप 6 टू 12 और मेंबर्स को लेजिस्लेचर में ऐड कर सकते हैं, यानी एक्सपांशन ऑफ द लेजिस्लेचर। और साथ ही साथ में कहा गया कि ये जो एडिशनल मेंबर्स हैं इनमें से एटलीस्ट हाफ जो हैं वो इंडियंस हों। ध्यान रखिएगा इंडियंस को यहां पर रोल दिया जा रहा है for the first time. So for the first time Indians gained a share in the administration of India via the Indian Council Act of 1861. But ध्यान रखिएगा कि ये जो इंडियंस हैं they were to be nominated by the viceroy. तो ये इलेक्टेड मेंबर्स नहीं थे, ये नॉमिनेटेड मेंबर्स थे। तो आप यहाँ पे क्या देखोगे, इन जनरल ये ब्रिटिश लॉयलिस्ट जो हैं वो होते थे। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा वो कौन फर्स्ट 3 इंडियंस थे जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का हिस्सा बने या इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली का हिस्सा बने via the Indian Council Act of 1861। Secondly, Indian Council Act of 1861 में और क्या किया गया, जो प्रोविंसेस हैं उनके जो लेजिस्लेटिव पावर्स हैं उनको रीस्टोर कर दिया गया। ये आपको ध्यान रखना है। तो अब आपको सेटअप किस तरीके का नजर आएगा, आप देखेंगे कि सेंटर में वाइसरॉय हैं, एग्जीक्यूटिव है और लेजिस्लेचर है। लेजिस्लेचर में अगर हम बातचीत करें तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि लेजिस्लेचर के अंदर अब इंडियंस को भी शेयर मिल चुका है ये, बट ये नॉमिनेटेड है। दूसरी तरफ आप क्या देखेंगे कि अगर हम प्रोविंशियल लेवल पर बात करें तो प्रोविंशियल लेवल पे आपको देखने को मिलेगा कि प्रोविंशियल गवर्नर्स हैं, उनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल है और यहां पर भी आपको लेजिस्लेचर देखने को मिलेगी। बट इन होल अगर हम देखें तो form of the government was unitary.
यानी सेंटर जो है वो काफी पावरफुल था and the provinces were under the overall control of the centre. ये आपको ध्यान रखना है। अब यहां पे हम क्या देखते हैं, 1885 के अंदर इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन होता है और इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसकी कुछ डिमांड्स थी गवर्नेंस रिफॉर्म्स के अंदर। इन्होंने यहाँ पे कहा पीआरपी फॉर्मूला याद रखिएगा। पी से क्या है, इंडियंस को गवर्नेंस में पार्टिसिपेशन का मौका दीजिए, जो लेजिस्लेचर है उसे रिप्रेजेंटेटिव बनाइए। रिप्रेजेंटेटिव मतलब यहां पे जो इंडियंस चुन के आए वो इलेक्टेड हो और लेजिस्लेचर को सफिशिएंट पावर्स जो हैं वो दीजिए। सो पीआरपी का फॉर्मूला क्या है? Greater share of Indians in the administration, these Indians should be elected ones and the legislatures should have the real power. यानी कांग्रेस यहां पे डिमांड कर रही थी एक रिप्रेजेंटेटिव एंड रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की, विद पावर्स ऑब्वियसली। और इसी के चलते हम देखते हैं यहां पे हमें देखने को मिलता है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 और उसके बाद में आप देखते हैं 1909 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, या जिसको हम मॉर्ले मिंटो एक्ट ऑफ 1909 के नाम से जानते हैं। दोनों ही एक्ट के वाया आपको क्या देखने को मिलेगा, expansion of the councils, not only expansion of the councils but इसी के साथ साथ में इंडियंस के लिए जो सीट्स रिजर्व्ड हैं वो भी इंक्रीज हो गई है ना, तो इंडियंस का पार्टिसिपेशन जो है वो बढ़ा। आप देखेंगे कि 1909 का जो एक्ट है it introduced indirect elections for the Indian members. साथ ही साथ में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो लेजिस्लेचर्स हैं उनको कुछ पावर्स भी दिए गए, जैसे कि वो अब क्वेश्चंस पूछ सकते थे। 1909 आते आते सप्लीमेंट्री क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते थे, बजट के जो पार्ट्स हैं उन्हें डिस्कस कर सकते थे। दो आप यहाँ पे देखेंगे कि लेजिस्लेचर्स अभी भी कोई रियल पावर एंजॉय नहीं कर रहे थे, है ना। इट वाज मेयरली अ फसाड, क्योंकि आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, दो काउंसिल्स का एक्सपांशन हो रहा है, नंबर ऑफ इंडियंस भी इंक्रीज हो रहे हैं, बट ये इंडियंस जो है इनडायरेक्ट इलेक्शंस के वाया आ रहे थे। जो फ्रेंचाइज राइट्स हैं वो बहुत लिमिटेड लोगों तक थे और आप देखेंगे कि जनरली ये इंडियंस जो हैं ये एलिटिस्ट थे जनरली, और लेजिस्लेचर्स को इन जनरल कोई रियल पावर नहीं था, स्पेशली फाइनेंशियल पावर नहीं था, है ना, एग्जीक्यूटिव पर्स पे इसका कोई कंट्रोल एज सच नहीं था।
But yes, gradually constitutional reform हो रहा था। इसके बाद में हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि 1909 आते आते जब government of India act of 1909 को इंप्लीमेंट किया गया तो प्रोविंशियल लेवल पे हमें इंडियंस की मेजॉरिटी दिखने लगी थी लेजिस्लेचर के अंदर। ये हो चुका था। नाउ आप यहाँ पे देखते हैं कि 1916 के अंदर होम रूल मूवमेंट जो है उसकी शुरुआत होती है, और होम रूल मूवमेंट की मेजर डिमांड क्या थी? Swaraj, self governance, greater share for Indians in the administration, the real power should be transferred in the hands of the Indians. और आप यहां पे देखेंगे कि इसी के बाद में अगस्त डिक्लेरेशन ऑफ 1917 आता है। Secretary of state of India जो है 1917 में मॉन्टेग्यू, वो एक स्टेटमेंट रिलीज करते हैं जिसको हम अगस्त डिक्लेरेशन के नाम से जानते हैं, और वो कहते हैं कि लॉन्ग टर्म में ब्रिटिश इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का जो गोल है वो है इंडिया के अंदर सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशंस जो हैं उन्हें एस्टेब्लिश करना, और यहां पर एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है उसको एस्टेब्लिश करना, एक ऐसी गवर्नमेंट जो लोगों के प्रति आंसरेबल हो, उसकी जवाबदेही हो। और इसी डायरेक्शन में आप देखते हैं आगे चल के आता है government of India act of 1919। Government of India act 1919 जब आया तब क्या सिचुएशन थी इसको देखते हैं। Just give me a minute. यहां पे आप क्या देखेंगे, यहां पर आप देखेंगे कि सेंटर में गवर्नर जनरल या वाइसरॉय हैं, एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर है। और आप अब क्या देखेंगे, अब देखेंगे कि with the coming of the government of India act of 1919 into effect, centre में बाई कैमरल लेजिस्लेचर बना दिया जाता है, यानी कि अब वहां पे दो हाउसेस होंगे। बाई कैमरल लेजिस्लेचर जैसे कि अभी हमारे यहाँ पे है लोकसभा एंड राज्यसभा, तो यहाँ पे भी आप क्या देखेंगे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली या इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली, और आप देखेंगे एक क्या है यहाँ पे आपकी काउंसिल। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, आप यहाँ पे देख रहे हैं एक है काउंसिल ऑफ स्टेट्स और दूसरी है आपकी central legislative assembly, bicameral legislature. और दूसरी तरफ अगर हम बात करें प्रोविंसेस के अंदर, तो यहाँ पर आप क्या देखेंगे, प्रोविंसेस के अंदर हम देख रहे थे कि यहाँ पे गवर्नर है, प्रोविंशियल गवर्नर, उसकी नीचे उसकी एग्जीक्यूटिव है और यहाँ पे है लेजिस्लेचर। ठीक है, लेजिस्लेचर के अंदर अगर हम बात करें तो आपको कैसे मेंबर्स देखने को मिलेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर ब्रिटिशर्स या ऑफिशियल मेंबर्स हैं जो इन जनरल आपके नॉमिनेटेड हैं या फिर एक्स ऑफिसियो हैं, यानी कि ये वो ब्रिटिशर्स हैं जो लेजिस्लेचर का हिस्सा हैं as a part of their official position. दूसरी तरफ आप क्या देखेंगे, आप देखेंगे यहां पे आपके इंडियंस हैं, नॉन ऑफिशियल्स, इनको आप लिख सकते हैं, और इनमें भी आपको कुछ नॉमिनेटेड मिलेंगे, कुछ इलेक्टेड मिलेंगे। और आप देखेंगे कि with the coming of the government of India act of 1919 into effect, जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं लेजिस्लेचर के, they were in majority. 70% of the members in the provincial legislatures were elected ones. ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम government of India act of 1919 के इफेक्ट में आने के बाद में प्रोविंशियल लेवल पे एग्जीक्यूटिव की बात करें तो आप क्या देख रहे हो, यहां पे आपको दो टाइप के मिनिस्टर्स मिलेंगे। एक आपको यहां पर मिलेंगे ब्यूरोक्रेट्स और दूसरे आपको मिलेंगे वो मिनिस्टर्स जो पॉपुलरली इलेक्टेड हैं, है ना, जो लेजिस्लेचर में पॉपुलरली इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनमें से। सो आपको मिलेंगे पॉपुलरली जो इलेक्टेड मिनिस्टर्स हैं वो। चलो ठीक है, अगर आपको इतना समझ में आ चुका है तो अब आपके लिए जहां यहाँ पे जो government of India act of 1919 है उसको देखना जरूरी हो जाता है। Government of India act of 1919 ने क्या किया, इसने सेंट्रल लिस्ट और प्रोविंशियल लिस्ट जो है वो बना दी। यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उनका जो जुरिस्डिक्शन है उसको इन्होंने डिमार्केट कर दिया। आप देखेंगे कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि आपका फॉरेन अफेयर्स है, आपका डिफेंस है, कम्युनिकेशन है, करेंसी है।
ये सब दे दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट को। और बाकी सब्जेक्ट्स जो हैं, जैसे कि आपका एजुकेशन है, हेल्थ है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, रेवेन्यू है, पुलिस है, लॉ एंड ऑर्डर है, ये प्रोविंसेस को ट्रांसफर कर दिए गए। अब आप यहाँ पे क्या देखेंगे कि Dyarchy का कॉन्सेप्ट अब आपको यहाँ समझ आएगा। क्या किया गया कि न केवल जो टोटल सब्जेक्ट्स हैं उनको सेंट्रल लिस्ट और प्रोविंशियल लिस्ट में डिमार्केट कर दिया गया, और कहीं ना कहीं ये फेडरलिज्म की तरफ एक स्टेप था। वहीं पे आप देखेंगे कि इसी के साथ साथ में जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स थे उनको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, एक रिजर्व सब्जेक्ट और दूसरे ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट। तो क्या अब हम देख रहे हैं, एक है सेंट्रल लिस्ट और दूसरी है प्रोविंशियल लिस्ट। और जो प्रोविंशियल लिस्ट है उसके अंदर भी आप क्या देख रहे हैं, एक है रिजर्व्ड लिस्ट और दूसरी है ट्रांसफर्ड लिस्ट। आप यहां पे देखेंगे कि रिजर्व लिस्ट जो है वो बेसिकली उन सब्जेक्ट से बनी थी जो काफी इंपॉर्टेंट थे, which were critical for the British to have their control effectively over the provinces, over the British Indian territories. तो मान लीजिए लॉ एंड ऑर्डर का सब्जेक्ट है, पुलिस है, रेवेन्यू है, है ना, टैक्सेस है, ये सारे जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स होते हैं इनको रिजर्व रख लिया गया था। किसके लिए रिजर्व किया गया था? कहा गया कि इन सब्जेक्ट्स का जो एग्जीक्यूटिव कंट्रोल है वो है वाइसरॉय और जो वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके हाथ में। दूसरी तरफ जो सब्जेक्ट्स ऐसे थे जिन पे खर्चा होने की चांसेस ज्यादा थी, जो ब्रिटिशर्स की नजर में लेस इंपॉर्टेंट थे, जैसे कि हेल्थ है, एजुकेशन है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, है ना, इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, इनको ट्रांसफर कर दिया गया जो पॉपुलरली इलेक्टेड मिनिस्टर्स थे उनके हाथ में। अब यहां पे कैच क्या है, प्रोविंशियल लिस्ट को आपने दो भाग में बांट दिया है, रिजर्व्ड एंड ट्रांसफर्ड। इसी को Dyarchy कहते हैं। Dyarchy जो टर्म है it is made up of two Greek words, di and arch, which means double rule. तो आप यहां पे क्या देख रहे हैं, प्रोविंसेस के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के वाया जो प्रोविंशियल लिस्ट के सब्जेक्ट्स हैं उनको दो कैटेगरीज में ब्रॉडली डिवाइड किया गया, reserved and transferred. Reserve subjects जो काफी क्रूशियल थे, जो ब्रिटिश कॉलोनियल कंट्रोल के लिए इंपॉर्टेंट थे, वो सब्जेक्ट्स थे, और ये सब्जेक्ट रिजर्व रखे गए थे viceroy and for the bureaucratic members of his executive council और फॉर द एग्जीक्यूटिव काउंसिलर्स।
जैसे कि लॉ एंड ऑर्डर है, पुलिस है, जस्टिस सिस्टम है, रेवेन्यू है, फाइनेंशियल मैटर्स है, टैक्सेस है, एटसेट्रा। और जो ट्रांसफर सब्जेक्ट है ये बेसिकली वो सब्जेक्ट्स थे जिनका executive control popularly elected ministers के हाथ में था। अब यहाँ पे कैच क्या है, ये पॉपुलरली इलेक्टेड मिनिस्टर्स जो है इनका कोई फाइनेंशियल कंट्रोल नहीं था। अगर फाइनेंशियल मैटर्स पे आपका कंट्रोल नहीं है बट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स जैसे कि education, health, local self government है ना, at least from the point of view of the people these subjects were important, जिन पे खर्चा होता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास में है, तो आपके लिए ये तो एक बहुत बड़ा टास्क हो जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या देखेंगे कि एक तो जो पॉपुलरली इलेक्टेड मिनिस्टर्स हैं उनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा थी, कोई उनका फाइनेंशियल कंट्रोल था नहीं। और आप यहाँ पे क्या देखोगे, उनके पास फाइनेंशियल पावर नहीं है, है ना, और जो इंपॉर्टेंट मैटर्स है उनमें इन पॉपुलरली इलेक्टेड मिनिस्टर्स का जो इंडियंस होते थे उनका कोई से भी नहीं होता था। बट आप क्या देखेंगे, they were responsible to the legislature, यानी कि मान लीजिए अगर इनके डिपार्टमेंट में ठीक से काम नहीं होता है और इनके खिलाफ अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव किया जाता है और वो पास हो जाता है लेजिस्लेचर में, then they will they will have to resign. वहीं पे जो रिजर्व सब्जेक्ट्स के कंट्रोलर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स, अगर मान लीजिए वो अपनी ड्यूटी को भलीभांति नहीं निभाते हैं, प्रॉपरली नहीं कंडक्ट कर पाते हैं, they fail to perform responsibly, but still no no confidence move है ना, no no confidence resolution can be passed against them, they were not responsible to the legislature. ये आपको ध्यान रखना है। So what is the meaning of dyarchy? Dyarchy is made up of two Greek terms, di and arch, which means double rule. The concept of dyarchy was introduced by the Government of India Act of 1919 in the British Indian provinces. Dyarchy means division of the subjects into two lists, reserved and transferred. So the provincial list was divided into reserved and transferred. Reserved subjects were those which were reserved for the viceroy and his executive members, the bureaucrats. They were not responsible to the legislature and they were controlling all the important or the crucial subjects like the financial subjects, law and order, police, justice, etc. The transfer subjects were in control of the popularly elected ministers. These ministers were nominated from the legislature and they were popularly elected ones. They were controlling subjects like education, health, local self-government, which involves lot of expenditure, but they did not have any financial power. They did not have any say in important matters, but still they were made responsible to the legislature. अगर इनके खिलाफ कोई भी नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होता है, they had to resign. आप देखेंगे कि very soon this dyarchy experiment in the provinces failed.
Because the division of the subjects was irrational. It led to an inefficient administration in the provinces. Even the Simon Commission of 1928 recommended abolition of Dyarchy in the provinces. And thus, the Government of India Act of 1935 finally abolished or removed Dyarchy in the provinces and introduced provincial autonomy. That is, more power was transferred to the elected Indian ministers. It was a step towards representative, responsible government in India. I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। Now there are three questions from UPSC previous year papers. First is, in the context of Indian history, the principle of Dyarchy refers to. Dyarchy का मीनिंग आपसे पूछा है, आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करना है। Next question, in the Government of India Act of 1919, the functions of the provincial government were divided into reserved and transferred. Which of the following were treated as reserved subjects? आपको यहाँ पे लॉजिक याद रखना है कि रिजर्व सब्जेक्ट्स वाइसरॉय और ब्यूरोक्रेट के हाथ में थे और ये वो सब्जेक्ट्स थे which were crucial for the Britishers to control the British Indian territories effectively. उसके बेसिस पे आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। Next question Government of India Act of 1919 से ही रिलेटेड है और यहां पे आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो प्रोविजन है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से रिलेटेड है। On that note, thank you so much, but do answer in the comment section और आप किस नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं ये भी बताइएगा। बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था बुद्धिज्म एंड जैनिज्म पे, फॉर श्योर नेक्स्ट आपका जो, uh, फ्यू मिनट सीरीज होगा उसके अंदर हम इन टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको कोई और भी टॉपिक चाहिए डू लेट अस नो। इसी के साथ साथ में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर से यूपीएससी प्रीलिम्स 2025 के लिए हमारा जो क्रैश कोर्स है वो शुरू हो रहा है। आपकी लाइव क्लासेस होंगी। इसी के साथ साथ में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको करंट अफेयर्स का कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज, मेंटोरशिप फैकल्टी से भी और सिलेक्टेड कैंडिडेट से भी, 7 full length test for UPSC prelims and special classes on economic survey, budget, CSET and maps मिल रहा है बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पे। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए फर्दर तो आप टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं एंड sleepy dot classes at gmail dot com पे लिख करके भी हमारी टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.